Hey guys, welcome back to Learn with Rajani. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब एकदम अच्छे हैं और एग्जाम की तैयारी जोर शोर से कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे synonyms. आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपका एक मिनट लेना चाहूँगी कि ये जो भी हमारी वॉकेब चल रही है, चाहे वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ले लीजिए, ईडियम फ्रेजेस ले लीजिए, synonyms ले लीजिए, एंटोनिम्स अभी मैंने स्टार्ट नहीं किए हैं क्योंकि जब synonyms का एक अच्छा सा कलेक्शन हो जाएगा उसके बाद मैं एंटोनिम स्टार्ट करूंगी आपके लिए। तब आप ये देखोगे कि आपको एंटोनिम लर्न करने में ज़्यादा जोर नहीं आ रहा है। ये जो स्ट्रेटजी है मेरी वो मैं खुद पे अप्लाई करती थी जब मैं खुद वोकेबुलरी लर्न किया करती थी। तो जैसे ही ये हमारी वोकेब चल रही है उसके बाद मैं आपके लिए लेकर आऊंगी मैराथन क्लासेस। ठीक है, वोकेब से शुरू करेंगे, सारे टॉपिक्स की मैराथन क्लासेस हम लाएंगे। उसमें हम जैसे मान लीजिए ईडियम्स एंड फ्रेजेस एक टॉपिक ले लिया, तो ईडियम्स एंड फ्रेजेस में मैंने जो भी आपको करवाए हैं वो और उनके साथ और भी बहुत सारे ईडियम्स एंड फ्रेजेस होंगे। तो वोकेबुलरी की जो मैराथन क्लासेस होंगी उनको आपको मिस नहीं करना है। उसका एक रीज़न ये है कि वो एक क्लास ही उस एक टॉपिक को रिवीजन करने के लिए काफ़ी होगी। मतलब उस एक क्लास में उस टॉपिक का ऑलमोस्ट पूरा, पूरी चीज़, पूरा कंटेंट आपको मिल जाएगा। एक चीज़ और मैं क्लियर करूं कि यहाँ पे मैं जो भी वोकेब ला रही हूँ वो मैं उन बुक्स या फिर वहाँ उन चीज़ों से ले रही हूँ जो किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं। तो जो भी वोकेबुलरी में मैं जो भी आपको चीज़ें यहाँ पर दे रही हूँ उनको आपको अच्छे से लर्न करना ही करना है। इनकी पीडीएफ की बात करूँ तो हमारे Telegram ग्रुप में हम हर दिन पीडीएफ डाल देते हैं। बीच में एक दो क्लासेस ऐसी रही थी जिनकी पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड नहीं करा पाए थे, जैसे कि वर्ब पार्ट टू है, नाउन है, उनकी पीडीएफ भी मैंने Telegram ग्रुप में अपलोड करवा दी है, वहां से आप ले सकते हैं। तो इनकी पीडीएफ से आपको रिवीजन भी करना है, अच्छे से उनको रिवीजन करते हुए चलना है। तो मैराथन क्लासेस के लिए तैयार रहें और मैंने मैराथन क्लासेस पे काम करना शुरू भी कर दिया है। दिवाली की छुट्टियां होंगी, मेरे पास पाँच सात दिन होंगे, उसको मैं अच्छे से यूटिलाइज करूंगी और मैराथन क्लासेस क्लासेस के लिए आपके लिए अच्छा सा कंटेंट ढूंढूंगी। ओके, तो रेडी रहना मैराथन क्लासेस के लिए। वोकेबुलरी से शुरू करेंगे और आप बिल्कुल भी डाउट में नहीं रहें कि मैम हमारा सिलेबस पूरा करवा दोगी क्या, ये वो। आपका सिलेबस टाइम से पहले पूरा करवाऊंगी, उसके बाद में सिर्फ क्वेश्चंस करेंगे, मॉडल पेपर्स करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक और फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट देखिए, फर्स्ट वर्ड है रेटिसेंट, अब रेटिसेंट किसे कहेंगे? रेटिसेंट होता है रिजर्व्ड, क्वाइट, टेसिटर्न या साइलेंट, शांत स्वभाव वाला आदमी, चुप, शांत, ठीक है, जो चुप रहना, कम बोलने वाला, उसको कहेंगे रेटिसेंट। रेटिसेंट क्या है? ये एक एडजेक्टिव है, ओके। तो रेटिसेंट के सिनोनिम होंगे रिजर्व्ड, ठीक है, कम मिलनसार, कम बोलने वाला, क्वाइट चुप या शांत, साइलेंट शांत, टेसिटर्न कम, कम बोलने वाला, कम मिलनसार। नेक्स्ट है सोर्डिड। सोर्डिड कहेंगे भद्दे को, गंदे को, ठीक है, उसको कहेंगे सोर्डिड। डिस्टेस्टफुल, अनप्लीजेंट, अमनोरंजक, डर्टी गंदा, ग्रबी, ठीक है, डिस्टेस्टफुल, अनप्लीजेंट, डर्टी और ग्रबी, वो कहेंगे सोर्डिड, भद्दा। नेक्स्ट है सरमाउंट। सरमाउंट कहेंगे जीत, विजय प्राप्त करना, किसी चीज को ओवरकम कर लेना, ठीक है, जीत लेना। तो सरमाउंट का होगा ओवरकम, प्रिवेल, कॉन्कर, ट्रियम्फ, ठीक है, जीत, कॉन्कर जीत लेना। तो सरमाउंट के synonyms होंगे ओवरकम, प्रिवेल, कॉन्कर और ट्रियम्फ। आगे चलते हैं टीडियस। टीडियस होता है उबाऊ, पका देने वाला, ठीक है, टीडियस पकाऊ या उबाऊ, बोरिंग, डल, ड्रेरी, वियरिसम यानी अजीब, वियरिसम मीन्स अजीब। तो बोरिंग, डल, ड्रेरी और वियरिसम टीडियस के synonyms हैं। आगे देखते हैं इनसाइट। इनसाइट होता है उत्तेजित कर देना, भड़का देना, ठीक है, प्रोवोक करना, अराउज, प्रोवोक, स्पर, स्टिम्युलेट, भड़काना, उत्तेजित करना, अराउज, प्रोवोक, स्पर, स्टिम्युलेट। आगे है फ्लॉन्ट। फ्लॉन्ट होता है दिखाना, ठीक है, दिखाना, उत-, दिखाना या शो ऑफ करना, दिखावा करना। फ्लॉन्ट, देखो, आ, मोबाइल आप चलाते हैं सभी, उसमें एक फ्लॉन्ट वाली डिस्प्ले होती है, मतलब डिस्प्ले वो पे वो फ्लॉन्ट करती है एक दूसरी डिस्प्ले, ठीक है, दूसरी स्क्रीन आ जाती है, तो उसको फ्लॉन्ट स्क्रीन कहते हैं ना, यानी वो दिखती ही रहती है, यानी शो ऑफ दिखाना, डिस्प्ले, एग्जिबिट। फ्लॉन्ट के सिनोनिम होंगे show off, display, exhibit. Forgo त्याग देना, फोरगो होगा त्याग देना, छोड़ देना। Renounce, relinquish, abandon, forsake. Renounce, relinquish, abandon और फोरसेक। नेक्स्ट है ग्रैंड्योर। ग्रैंड्योर होता है भव्य, शानदार, भव्य या शानदार। इसके synonyms होंगे magnificence, splendour, majesty, opulence. Magnificence, splendour, majesty और ओपुलेंस। इसमें ये स्पेलिंग सही नहीं है, ई आएगा यहाँ पे, ए नहीं आएगा, ई कर लेना इसको, ओके।
टाइपिंग एरर है। नेक्स्ट है हैरास। हैरास करना यानी नाराज करना, उत्पीड़न करना। एनोय, वेक्स, टीस, इरिटेट, चिढ़ाना, टीस करना, उत्पीड़न करना या एनोय नाराज करना, हैरास। नेक्स्ट है फीकल। फीकल होता है अस्थिर, अस्थिर या ढुलमुल, अनस्टेबल, जिसमें जो स्टेबल नहीं हो, फीकल। वोलेटाइल, वेवरिंग, वेव्स होती है ना, लहरें, वो आती हैं जाती हैं, मतलब वो क्या है, फीकल हैं, फीकल है, वो स्थिर नहीं है, अस्थिर हैं। अनस्टीडी और कैप्रीसियस, कैप्रीसियस। आगे चलते हैं इक्सेंट्रिक। इक्सेंट्रिक होता है अप्राकृतिक, अजीब, असामान्य, अननेचुरल, विमिजिकल, स्ट्रेंज और एबनॉर्मल। अबनॉर्मल असामान्य, स्ट्रेंज अजीब, विम्जिकल होता है अजीब। नेक्स्ट है एक्सपेल, हटा देना, निकाल देना, रिमूव, ठीक है। एग्जैक्ट बाहर निकाल देना, एक तो इंसर्ट, एक एग्जैक्ट, डिस्चार्ज, थ्रो आउट, हटाना, बाहर निकालना, एक्सपेल। ड्विंडल के synonyms क्या होंगे? डिक्रीज, कम कर देना, डिके, डिक्लाइन, डिमिनिश। ड्विंडल मतलब घटा देना, कम कर देना, तो ड्विंडल के सिनोनिम होंगे डिक्रीज, डिके, डिक्लाइन और डिमिनिश। डोलफुल, नेक्स्ट वर्ड है डोलफुल। डोलफुल किसे कहेंगे? उदास। डोलफुल किसे कहेंगे? दुखी या उदास को। ये क्या है? ये एक एडजेक्टिव है। तो डोलफुल के सिनोनिम होंगे सैड, वोफुल, डब्ल्यू ओ ई, वो, वो होता है दर्द, दुख, तो वोफुल होगा दुखी। मिजरेबल, दयनीय, मोर्नफुल, ठीक है, मोर्न होता है विलाप करना। तो डोलफुल के synonyms होंगे सैड, वोफुल, मिजरेबल और मोर्नफुल। नेक्स्ट अफेबल। अफेबल होता है मिलनसार, ठीक है, जो लोगों से घुल मिल जाए, मिलनसार। तो जेनियल, एमिएबल, कोर्डियल और बिनाइन। जेनियल, एमिएबल, कोर्डियल और बिनाइन अफेबल के synonyms हैं। अफेबल मीन्स होता है मिलनसार, घुलने मिलने वाला, ठीक है, मिलनसार स्वभाव वाला व्यक्ति, उसके लिए यूज करेंगे अफेबल वर्ड का। आगे चलते हैं एमिटी। एमिटी क्या होता है? मैत्रीपूर्ण, सौहार्दपूर्ण, ठीक है, एमिटी होते हैं सौहार्द या मैत्रीपूर्ण स्वभाव को कहेंगे। फ्रेंडलीनेस, हार्मनी, सौहार्द, कॉर्डियलिटी, मिलनसार, ठीक है।
फ्रेंडलीनेस, हार्मनी और कॉर्डियलिटी, एमिटी नाउन होती है। ओके, बोस्टफुल, बोस्टफुल कहते हैं घमंडी को, किसे कहेंगे? घमंडी, इगोइस्ट और एक इगोटिस्ट। मैंने आपको पढ़ाया था इगोइस्ट और इगोटिस्ट, जब मैंने आपको वन वर्ड पढ़ाए थे। देखो इस तरह से जो वर्ड्स होते हैं ना वो एक दूसरे में आ जाते हैं। इगोइस्ट होता है जो खुद में ही इंटरेस्ट रखने वाला, आई आया है यहाँ पे। और इगोटिस्ट, इगोटिस्ट होता है जो खुद के बारे में टॉक करने वाला, टी आता है तो टॉक करना, जो खुद की सॉरी खुद के बारे में ही बोलता रहे, टॉक करता रहे। इगोइस्ट, इंटरेस्ट आई आया है तो खुद में ही इंटरेस्ट रखे, यानी घमंडी। इगोइस्ट, प्राउड, एरोगेंट, घमंडी। प्राउड ही कोई वर्ड नहीं होता है, मैं आपको बता चुकी हूं। कॉन्ग्रीगेशन, कॉन्ग्रीगेशन किसे कहते हैं? असेंबली को कहेंगे, मीटिंग, असेंबली, गैदरिंग, इकट्ठा होना, भीड़, गैदरिंग, असेंबली, थ्रोंग और मीटिंग, उसको कहेंगे कॉन्ग्रीगेशन। डेलिकेट, डेलिकेट होता है नाजुक, soft, fragile, slender, tender. Effigy, effigy के सिनोनिम क्या होंगे? एफिजी होता है प्रतीक, model, dummy, image, replica. Dummy, model, image और रेप्लिका। ये थे हमारे आज के synonyms. वोकेबुलरी की एक क्लास में मैं आपको ट्वेंटी या थर्टी वर्ड्स ही करवाती हूँ, क्योंकि ट्वेंटी थर्टी वर्ड्स आपको एक क्लास को अगर आप देखेंगे तो अच्छे से लर्न हो जाएंगे। इसकी पीडीएफ में से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको फटाफट याद होते जाएंगे। उसके बाद में इन सब का कलेक्शन आएगा मैराथन क्लासेस में, उसमें हम काफी संख्या में वर्ड्स लेंगे और उनपे हमारा उसका रिवीजन भी हो जाएगा और एक साथ आपको सारी चीजें मिलेंगी। जैसे मान लो इडियम्स एंड फ्रेजेस ले लिए तो एक ही क्लास इनफ है, इडियम एंड फ्रेजेस की वो एक क्लास ही इनफ है, सिनोनिम की एक क्लास ही इनफ है। ये जो मेरी स्ट्रेटजी है वोकेबुलरी लर्न करने की, स्पेशली एंटोनिम एंड सिनोनिम की, पहले सिनोनिम याद करें। देखो खुद पे भी आप एक बार अप्लाई करके देखें, अगर आप किसी भी बुक से या किसी के भी नोट्स से पढ़ रहे हैं, मैं ये नहीं कह रही कि सिर्फ मैं जो पढ़ा रही हूँ उन्हीं के ऊपर ये लागू होता है। अगर आप किसी के भी नोट्स से एंटोसिनो लर्न कर रहे हैं तो मेरा आपको ये सजेशन है, आप पहले सिनोनिम लर्न करें, सिनोनिम का अच्छा सा कलेक्शन याद हो जाए, दो सौ, पाँच सौ, हजार सिनोनिम याद हो जाए, उसके बाद में आप एंटोनिम को लें। और मैं कह रही हूँ कि एंटोनिम लर्न करने में आपको बिल्कुल जोर नहीं आएगा। ओके, तो ये अप्लाई करके देखें ये फंडा एक बार। आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स अगर क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज इसको लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और अगर आप Learn With Rajani पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।